हेलो बच्चों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे channel easy way to study में। बच्चों, आज हम आपके लिए लेके आए Class 8 की सामाजिक विज्ञान विषय की कार्यपत्रक नंबर 17। बच्चों, जैसे ही आप सभी जानते हैं, सबसे पहले यहाँ पे हमें अपना नाम लिखना होता है और नेक्स्ट फील्ड में हमें अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखना होता है। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. उससे पहले बच्चों, आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो उन्हें शुरू से आखिर तक पूरा देखें, जिससे आपको तो Worksheet का कंटेंट मिलेगा ही, साथ में इससे हमें भी कुछ फायदा होगा। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. आज के हमारे Worksheet का टाइटल है बच्चों, आकार और स्वामित्व के आधार पर उद्योगों का वर्गीकरण। यहाँ पे हमें बताया गया, प्यारे बच्चों, पिछली Worksheet में आपने जाना कि उद्योगों से अभिप्राय उन आर्थिक क्रियाओं से है जिनका संबंध उपलब्ध संसाधनों को उपयोगी वस्तुएं बनाने में किया जाता है। उद्योगों का वर्गीकरण कई आधार पर किया जा सकता है। इस Worksheet में हम आकार और स्वामित्व के आधार पर उद्योगों के वर्गीकरण को समझने का प्रयास करेंगे। उद्योग के आकार का तात्पर्य निवेश की गई पूंजी की राशि, नियोजित लोगों की संख्या और उत्पादन की मात्रा से है। आकार के आधार पर उद्योग के दो भागों में बांटा जा सकता है, लघु आकार के उद्योग और वृहत आकार के उद्योग। कुटीर या घरेलू उद्योग छोटे पैमाने के उद्योग हैं जिसमें दस्तकारों के द्वारा उत्पादों का निर्माण हाथ से होता है, जैसे टोकरी की बुनाई, मिट्टी के बर्तन बनाना, गुड़ बनाना, साबुन बनाना, मोमबत्ती बनाना आदि। बड़े पैमाने के उद्योग में अधिक पूंजी और अधिक श्रमिकों की आवश्यकता पड़ती है। ये उद्योग बड़ी मात्रा में वस्तुओं का उत्पादन करते हैं। प्रायः In उद्योगों के आवश्यक क्षेत्रों से दूर स्थापित किया जाता है। स्वामित्व के आधार पर उद्योग को निजी क्षेत्र, सार्वजनिक क्षेत्र, संयुक्त क्षेत्र तथा सहकारी क्षेत्र में वर्गीकृत किया जा सकता है। निजी क्षेत्र के उद्योग का स्वामित्व और संचालन एक व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह द्वारा किया जाता है। सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग का स्वामित्व और संचालन सरकार के द्वारा होता है, जैसे steel authority of India limited. संयुक्त क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व और संचालन राज्यों और व्यक्तियों के समूह द्वारा होता है, उदाहरण के लिए मारुति उद्योग लिमिटेड। इसी के साथ सहकारी क्षेत्र के उद्योग का स्वामित्व और संचालन कच्चे माल के उत्पादकों तथा श्रमिकों दोनों के द्वारा होता है, उदाहरण के लिए आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड, जिसे आप बच्चों अमूल के नाम से भी जानते हैं। अब बच्चों, दी गई जानकारी के आधार पर हमसे कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। चलिए देखते हैं In प्रश्नों के उत्तर। पहला प्रश्न है, लघु उद्योग से आप क्या समझते हैं? तो इसके उत्तर में आप लिख सकते हैं, लघु या घरेलू उद्योग छोटे स्तर के उद्योग होते हैं जिसमें हस्तशिल्प कारीगरों द्वारा उत्पादों को हाथ से बनाया जाता है, जैसे टोकरी की बुनाई, मिट्टी के बर्तन बनाना, गुड़ बनाना, साबुन बनाना, मोमबत्ती बनाना आदि।
अगला प्रश्न है बच्चों, संयुक्त क्षेत्र और सहकारी क्षेत्र के उद्योग के अंतर स्पष्ट कीजिए। इसके लिए बच्चों मैंने यहाँ पे एक तालिका बनाई है जिसमें एक तरफ संयुक्त क्षेत्र और दूसरी तरफ सहकारी क्षेत्र के बारे में लिखा है। संयुक्त क्षेत्र में मैंने लिखा है, इनका स्वामित्व और संचालन राज्यों और व्यक्तियों के समूह द्वारा होता है, जैसे मारुति उद्योग लिमिटेड। और सहकारी क्षेत्र में मैंने लिखा है, इनका स्वामित्व और संचालन कच्चे माल के उत्पादकों और श्रमिकों दोनों के द्वारा होता है। उदाहरण के लिए आनंदा मिल्क यूनियन लिमिटेड। बच्चों, ये आनंदा मिल्क यूनियन लिमिटेड आपकी अमूल है, जिसे आप अच्छी तरह जानते होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू उपयोगों से प्राप्त वस्तुओं की सूची बनाइए। तो इसका उत्तर आप लिख सकते हैं, घरेलू उद्योगों से प्राप्त वस्तुएं हैं बर्तन, गुड़, साबुन, मोमबत्तियां आदि। अगला प्रश्न है, वृहद बड़े पैमाने के उद्योग को घने बसे आवासीय क्षेत्रों से अलग या दूर क्यों रखा जाना चाहिए? अपने विचार दीजिए। इसका उत्तर आप लिख सकते हैं, बड़े उद्योग बड़ी मात्रा में वस्तुओं का उत्पादन करते हैं जो बड़ी मात्रा में प्रदूषण पैदा करते हैं, जिससे अस्थमा जैसे रोग हो सकते हैं। ये रसायनों, गैसों और बड़ी-बड़ी मशीनों का उपयोग करते हैं जो किसी भी दुर्घटना के कारण आपदा का कारण बन सकती है। बच्चों, यह आपकी Worksheet का आखिरी क्वेश्चन था। इसी के साथ आपकी Worksheet यहाँ पर समाप्त होती है। आशा करते हैं आपको अच्छे समझ में आई होगी।
बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। हम आपके क्वेश्चन को जल्द से जल्द आंसर करने की कोशिश करेंगे। और बच्चों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही नई नई वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.